नमस्कार। हमारे वीडियो का टॉपिक है मुगल प्रशासन। पूर्व के वीडियो में हमने देखा कि किस तरह से मुगलों का केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था का संचालन होता था और केंद्रीय प्रशासनिक व्यवस्था के साथ साथ ही हमने देखा कि अकबर ने अपने संपूर्ण साम्राज्य को 12 प्रांतों में विभाजित किया था सन पंद्रह ईस्वी के अंदर। और तत्पश्चात हम देख रहे हैं कि तीन और प्रांत इस समय और जुड़ गए थे खानदेश, अहमदनगर और बरार। और औरंगज़ेब के समय में मैक्सिमम अधिकतम 21 मुगल प्रांत थे, या हम कहें कि औरंगज़ेब के समय में मुगल प्रांतों की संख्या सर्वाधिक थी, जो कि 21 थी। अब इन मुगल प्रांतों को में प्रशासनिक व्यवस्था को संचालित करने के लिए मुगलों के द्वारा एक प्रशासनिक व्यवस्था का सेटअप किया, स्थापित किया। और ये प्रशासनिक व्यवस्था क्या थी, इसके बारे में हम बात करते हैं। मुगलों ने प्रांतों में प्रशासनिक व्यवस्था के संचालन के लिए या प्रांतों को हम देख रहे हैं कि दूसरा नाम था सूबा, और सूबे का जो प्रशासनिक अधिकारी होता था उसको सूबेदार कहा गया। ये बादशाह द्वारा नियुक्त होता था और सूबेदार जो होता था सूबे का सर्वोच्च अधिकारी होता था और बादशाह द्वारा नियुक्त होता था, और आवश्यकता पड़ने पर इसका स्थानांतरण किया जा सकता था और किए भी गए हैं स्थानांतरण। सूबेदार को सूबे के संपूर्ण सैनिक और असैनिक अधिकार प्राप्त थे। पंद्रह में अकबर ने सूबेदार की शक्तियों को नियंत्रित करने के लिए दीवान पद का सृजन किया। एक्चुअली दीवान पद का सृजन करने के पीछे का उद्देश्य जो था वो ये था कि बहुत सारे सूबों के अंदर कुछ तो वित्तीय गड़बड़ियाँ सूबेदारों द्वारा की गई, और दूसरा ये था कि सूबे से संबंधित किसी भी गोपनीय जानकारी को प्राप्त करने के लिए बादशाह को अक्सर सूबेदार पर ही निर्भर रहना पड़ता था, और कई बार सूबेदार इन सूचनाओं को दबा देते या छुपा लेते और केंद्रीय प्रशासन तक ये सूचनाएँ नहीं पहुँचती थी। इसलिए सूबेदार के ही समकक्ष एक व्यक्ति दीवान पद का सृजन करके और प्रांतों के अंदर, सूबों के अंदर एक बिठा दिया अकबर ने, जिससे क्या है, और दोनों जो है रिपोर्ट केंद्र को रिपोर्ट करते थे, जिससे कि रिपोर्ट को वो टैली कर सकते थे। और सबसे बड़ी बात ये थी कि प्रांतों के अंदर जो दीवान नियुक्त किए गए थे, इन दीवानों को सूबेदार से मुक्त रखा गया, यानी ये सूबेदार के सबॉर्डिनेट नहीं रह करके ये स्वतंत्र रूप से सूबे में अपना काम करते थे और अपनी रिपोर्ट बादशाह को प्रस्तुत करते थे। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि सूबेदार किसी प्रकार का कोई विद्रोह या कोई वित्तीय गड़बड़ियाँ करने की स्थिति में नहीं रहता था।
दीवान, जिसकी हमने बात की है, ये प्रांत का वित्त अधिकारी होता था और वित्तीय मामलों को ये देखता था। शाही दीवान के प्रति ये उत्तरदायी था, न कि सूबेदार के प्रति। तो सूबेदार का इस पर कोई नियंत्रण नहीं था, ये एक स्वतंत्र व्यक्ति था एक तरह से। संवैधानिक संवैधानिक रूप से हम कह सकते हैं कि संवैधान स्वतंत्र व्यक्ति है जो केंद्र के प्रति उत्तरदायी है, नहीं कि सूबेदार के प्रति। तीसरा प्रमुख प्रशासनिक पद जो था वो बख्शी का होता था। बख्शी का संबंध सेना से था और केंद्रीय मीर बख्शी की सिफारिश पर बख्शी की नियुक्ति की जाती थी और सूबे की सेना की देखभाल करना और उनकी वेतन संबंधी व्यवस्थाएँ करना बख्शी का कार्य होता था। चौथा व्यक्ति था वाक्य नवीस। ये सूबे के गुप्तचर विभाग का अध्यक्ष होता था और सूबे की प्रत्येक सूचना केंद्र को भेजता था। नेक्स्ट है सदर ए काजी। प्रांतीय सदर और प्रांतीय काजी का पद कभी कभी एक ही व्यक्ति को दे देते सदर और काजी दोनों को मिला करके एक ही व्यक्ति को दोनों पोस्टें दे दी जाती थी। सदर की दृष्टि से वो प्रजा के नैतिक चरित्र और इस्लाम के कानूनों के पालन की व्यवस्था करता था और काजी की दृष्टि से वह न्याय करता था। ये दोनों काम वो एक ही व्यक्ति द्वारा देखा जाता था। नेक्स्ट है कोतवाल। ये सूबे की राजधानी तथा बड़े बड़े नगरों में कानून व्यवस्था की देखभाल के लिए ये व्यक्ति अपॉइंट किए जाते थे, नियुक्त किए जाते थे, ताकि बड़े बड़े शहरों के अंदर, बड़े कस्बों के अंदर जो है कानून व्यवस्था, लॉ एंड ऑर्डर की व्यवस्था ठीक से बनी रहे। इसके बाद हम देखते हैं कि मुगल प्रशासन में सूबे थे, राज्य को सूबों में बांटा गया और सूबों को सरकार अथवा जिलों में बांटा गया आगे। तो प्रांत कई सरकारों में विभक्त था और सरकार का जो मुखिया होता था, मुख्य अधिकारी, उसको फौजदार कहा जाता था, जिसका काम शांति और कानून व्यवस्था बनाए रखना था। और फौजदार की सहायता के लिए सरकार में एक आमिल होता था, दूसरा कोतवाल और काजी इत्यादि कुछ अधिकारी होते थे। एक अमल गुजार नामक पोस्ट होती थी, जो कि एक राजस्व रेवेन्यू अधिकारी की तरह ये काम करता। वर्तमान का कलेक्टर कह सकते हैं हम इसको, अमल गुजार को। और एक होता था बेतिकची, ये भूमि के लगान संबंधी कार्यों का जो है देखने का काम बेतिकची का होता था। अब हम देखते हैं कि सरकार को आगे परगनों में विभाजित किया गया था। मुगल साम्राज्य मुगल साम्राज्य then सूबों में विभाजित, सूबे सरकार में विभाजित और सरकार परगनों में विभाजित। तो परगना का जो शासन होता था तो सरकार के नीचे शासन की छोटी इकाई परगना होता था। प्रत्येक सरकार कई परगनों में विभक्त होती थी। और परगना का जो मुखिया होता था, प्रशासनिक अधिकारी, उसको शिकदार कहा जाता था। और शांति और कानून व्यवस्था और राजस्व वसूली से संबंधित जो है कार्य ये देखता था और इस कार्य के अंदर वो आमिल की सहायता करता था। परगने में एक अमीन नामक एक व्यक्ति होता था, ये परगने का वित्त अधिकारी होता था। देन एक फौजदार, ये खजांची, ट्रेजरर, काजी, न्याय की काम करता, कानूनगो, ये पटवारियों का अध्यक्ष या प्रधान होता था। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि परगने की एक ही व्यवस्था होती थी, शिकदार से लेकर के कानूनगो तक। देन हम देखते हैं अंतिम कड़ी है ग्राम प्रशासन। परगने कई गाँव में बटे होते या बहुत सारे गाँवों को मिला करके परगनों का निर्माण किया गया था। और मुगल बादशाहों ने ग्राम के शासन का उत्तराधिकार अपने हाथों में नहीं लिया था। उन्होंने गाँव पे कोई ऐसा विशेष हस्तक्षेप, गाँव की व्यवस्था में हस्तक्षेप नहीं किया। और ग्रामीण प्रशासन जो था वो कहना चाहिए परंपरागत रूप से जो पहले से चलता रहा था वैसे ही चलता रहा। लेकिन फिर भी एक मुकद्दम नामक एक पोस्ट वहाँ थी। मुकद्दम दे कह दो, खुद कह दो, चौधरी कह दो, ये गाँव के मुखिया की तरह काम करते थे, जो शांति व्यवस्था इत्यादि बनाए रखना। एक गाँव में पटवारी होता था, जो भूलेखा और लगान वसूली संबंधी काम देखता था। एक चौकीदार होता था, जो प्रशासनिक कहना चाहिए, कोई सूचनाएँ जो होती थी, वो गाँव में देने का काम और इसके अलावा चौकीदारी से संबंधित कार्य करता था। तो इस प्रकार हम देखते हैं कि एक व्यवस्थित ढंग से मुगलों ने एक प्रांतीय व्यवस्था का निर्माण किया था और जिससे लॉ एंड ऑर्डर ठीक से बना रहे और भू राजस्व वसूली ठीक प्रकार से होती रहे। Thank you.